बागमान स्री राम ने लंका पहुचने के लिए बानर सेना से राम सेतू बनवाया था कहते हैं कि आज भी राम सेतू बिद्वान है परन्तु राम सेतू को लेकर भारत में सेतसमुद्रम परियोजना के तहट जब इस सेतू को तोड़ने का कारय किया गया तो हिंदूओं में रोस उत्पन हो गया दोश्तो आपने अक्सर राम एड में देखा होगा कि जब राम सेतू का निरमाड हो रहा था तब पानर सेना पत्थरों पर राम का नाम लिखकर पानी में डाल रहे थे और वहे पत्थर पानी में तेह रहे थे कहते हैं कि उन पत्थरों पर राम का नाम लिखने से वहे तेह रहे थे तो दोस्तों क्या आपने अपनी लाइफ में ऐसे किसी पत्थर को देखा है नहीं तो चलिए हम इस वीडियो के माध्यम से आपको इस चमतकारी पत्थर के दर्शन करवाते हैं तो चलिए भीडियो को स्टार्ट करते हैं देखे इस राम का नाम लिखे हूँ इस पत्थर को जो पानी में डूब नहीं रहा है। यह पत्थर कुछ समय पहले मचली पकड़ रहे बच्चों को मिला। वह इस पत्थर को घर लाकर इसकी पूजा पाट की। दोस्तो हमने रामाइड में इस पत्थर को तेरते देखा था लेकिन क्या सच में हो सकता है ऐसा कभी नहीं सोचा था दोस्तो राम का नाम लिखा यह पत्थर हमेशा पानी में तेरता ही रहता है ऐसा की औराणे कहानियों में देखनी को मिलता है इस वीडियो में आप देख रहे होंगे कि पत्थर पानी में फेंके जाने पर भी नहीं डूब रहा है और बार बार उपर ही आजाता है यही भगवान राम का चमतकारी पत्थर है दोस्तोस स्री राम के सच्चे भक्त कमेंट में चे स्री राम चरूर लिखें और अगर आप वे वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सबस्राइब करके वीडियो को लाइक सेर करना ना भूलें धन्यवाद